बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहिब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को करूँ सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन धनी श्री देवचंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुनाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम, पल पल करूँ प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज़, मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री धामधनी जी के अत्यंत लाडले एवं निस्बती आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, आप सभी उपस्थित हो रहे हैं, हो चुके हैं और होते रहेंगे, है ना। जब तक वाणी चर्चा चलती रहेगी तब तक सुंदर साथ उपस्थित होते रहते हैं, है ना। हमारे दिल्ली से विकास जी, नीरू जी प्रणामी, हमारी भादरा से रेणु पंकज जी गुप्ता और हमारी दिव्या जी खेत्रपाल, दिल्ली से, और हमारी शशि भगत जी जयपुर से, बबला परिणामी जी श्रीगंगानगर से, मीरा अग्रवाल जी यमुना नजर नगर से, कनक जी पटेल गुजरात से, और हमारी विजय सेठी जी, बंटी सेठी जी श्रीगंगानगर से, और हमारी सुषमा जी धूड़िया, और नीलम जी प्रणामी श्री गंगानगर से, संतोष जी प्रणामी, अंकिता राहुल जी, रानी बहन जी फाजिलका से, और हमारी विनय बहन जी जयपुर जवाहर नगर से आप समस्त सुंदर साथ उपस्थित हो रहे हैं। लाडले सुंदर साथ जी, आइए हम धामधनी जी के चरणों में अपनी सुरता को लेके चलते हैं और छोटा सा एक भाव रखते हैं धनी के चरणों में। आइए श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम श्री बंगला जी दरबार में श्री जी साहिब जी के श्री चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए और अपना अपना स्थान ग्रहण करेंगे। भाव लेंगे कि हमें स्वयं श्री जी साहिब जी इस समय तखत पर विराजमान होके वाणी चर्चा का सुख वो ही दे रहे हैं, है ना? क्योंकि वो ही जागृत हैं, हम सारे तो नींद में सो रहे हैं, है ना सुंदर साथ जी। आइए धनी जी के चरणों में अर्जी करते हैं, प्रार्थना करते हैं। शिव जी का दरबार सुहाना लगता है, ओ शिव जी का दरबार सुहाना लगता है, रहमत का भंडार यहीं पे खुलता है। हो शिव जी का दरबार सुहाना लगता है, ओ शिव जी का दरबार सुहाना लगता है, रहमत का भंडार यहीं पे खुलता है।
पल भर में कैसे ये करते हैं कृष्ण में, पल भर में कैसे ये करते हैं कृष्ण में। अब तो ये संसार बेगाना लगता है, शिव जी का दरबार सुहाना लगता है। और शिव जी का दरबार सुहाना लगता है। रहमत का भंडार यहीं पे खुलता है। शिव जी ने आवाज लगाई, हम चले आए। ओ शिव जी ने आवाज लगाई, हम चले आए। परम धाम की खिलवत का आनंद यहाँ पाए। ओ निस्बत का बंधन पुराना लगता है। ओ निस्बत का बंधन पुराना लगता है। रहमत का भंडार यहीं पे खुलता है। और शिव जी का दरबार सुहाना लगता है। रहमत का भंडार यहीं पे खुलता है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम समस्त सुंदर साथ इस वाणी चर्चा का आनंद धनी की कृपा से ले रहे हैं। कल मैंने एक चौपाई पढ़ी तो धनी कहते हैं वाणी में कि जो शूरवीर आत्माएँ हैं ना, वो ही वाणी को सुन सकती हैं। जो शूरवीर इस संसार के अंदर शूरवीर बलशाली आत्माएँ जिनके अंदर बेशुमार आत्म बल है ना, वो आत्माएँ ही वाणी पढ़ सकती हैं और वो आत्माएँ ही वाणी चर्चा का रसपान कर सकती हैं। ऐसा श्रीजी वाणी में एक चौपाई में कहते हैं कि चरणों आए सो तो सूर धीर, जो चरणों में आ गए वो तो सूर धीर हैं, शूरवीर हैं, क्योंकि इस माया से बच के और इस माया के अंदर रहते हुए इस मोह सागर में से आधा घंटा भी धनी की बात को सुनना, धनी के चरणों में बैठना तो शिव जी कहते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। इस वाणी चर्चा को सुनना लाडले सुंदर साथ जी, हज़ारों वर्षों तक तपस्या की जाए, जप किया जाए, हज़ारों वर्षों तक तप किया जाए, ध्यान किया जाए, समाधि में बैठा जाए, है ना? लेकिन वाणी चर्चा की तुलना ये सब फीके पड़ जाते हैं, क्योंकि वाणी चर्चा के अंदर हमारी चित्तवृत्ति, हमारा ध्यान धनी के चरणों में जुड़ जाता है और धनी की बात हम दिल से सुनते हैं। कल सुंदर साथ ने वाणी चर्चा को इतने दिल से सुना। कल सुंदर साथ से प्रश्न पूछा गया कि शिरजी साहिब जी ने तीन युद्ध कौन से किए? तो हमारे सारे सुंदर साथ ने तीन युद्ध का विस्तार इतना सुंदर किया। उसमें तो प्रथम जो चर्चा सविस्तार लिख के भेजी, वो हम आपको बताएँगे चर्चा के लास्ट में, है ना? और भी सुंदर साथ ने जो लिख लिख के भेजी, चलो बता ही देती हूँ, क्योंकि इतना इंतज़ार क्यों कराऊं, है ना? हमारी रेणु जी पंकज गुप्ता भादरा से इतना सुंदर उन्होंने वर्णन किया, तीन युद्ध का सविस्तार लिखा। और फिर हमारे नरेंद्र जी, संतोष जी गुड़गावा, उन्होंने इतना सुंदर वर्णन किया। हमारी विशु जी कटारिया दिल्ली से उन्होंने इतना सुंदर वर्णन किया कि शिरजी साहिब जी के तीन युद्ध कौन से थे, है ना? और चौथे युद्ध में किस प्रकार से हमें मन हमें तरण युद्ध की दा फरी फरी पच्छे गत मत मारी हरी, चौथे युद्ध से श्री इंद्रावती की आत्म कैसे हार गई, इतना सुंदर वर्णन सुंदर साथ ने लिखा। और लाडले सुंदर साथ जी, अगर हृदय में ये तीन युद्ध होते ही नहीं तो वर्णन कैसे करते? तो ये हमारी सारी धाम सखियों को आप बधाई दीजिए। ये इतनी मेहनत करी है इन लोगों ने, मान लो ये बीतक की चर्चा सुना रही हूँ, इतना सविस्तार वर्णन करके इन्होंने रखा। तो लाडले सुंदर साथ जी, मैं परमहंस महाराज श्री जवाहरदास जी की तरफ़ से, धामधनी की तरफ़ से इन सब धाम सखियों को बधाई देती हूँ जिन्होंने इतनी मेहनत करी।
श्री जी कितने प्रसन्न हुए होंगे ना सुन के कि मेरी लाडली आत्माओं ने कोई बात ही नहीं छोड़ी जो वर्णन ना किया हो, है ना? तो लाडले सुंदर साथ जी, ये ब्रह्मवाणी है, ये ब्रह्म लीला है। ये तीन ब्रह्मांड हुए जो अब, ऐसे हुए ना होसी कब। इन तीनों में ब्रह्म लीला भई, ब्रज रास और जागनी कही। श्री जी वाणी में कहते हैं, ये तीन ब्रह्मांड हुए जो अब, ये जो तीन ब्रह्मांड बने ना, ब्रिज, रास और जागनी, है ना, ऐसे हुए ना होसी कब। ऐसे ब्रह्मांड ना पहले बने थे और ना आगे बनेंगे। इन तीनों में ब्रह्म लीला भाई, इन तीनों ब्रह्मांडों के अंदर ब्रह्म लीला चल रही है, ब्रिज, रास और जागनी कही, है ना। ब्रिज की लीला, रास की लीला, जागनी ब्रह्मांड के अंदर सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी की लीला, स्वामी श्री प्राणनाथ जी की लीला, जो सुन के फिर लिख के वर्णन करें तो विचार कीजिए आपने अपनी कलम किस लीला के लिए चलाई। इस लीला को लिख सुनने वाले अखंड होंगे, इस लीला को पढ़ने वाले अखंड होंगे, इस लीला को लिखने वाले भी अखंड हो जाएँगे, क्योंकि लाडले सुंदर साथ जी, ये ऐसी निध है, ये ऐसा खजाना है। और श्री जी कहते हैं, हवे ए धन में जो पे जानियो, जिभ्याए न जाए बखानियो, मारा हेडामा आणियो, अंबिना कोणे ना मानियो। हवे ए धन में जो पे जानियो। श्री इंद्रावती जी की आत्म महामती प्राणनाथ जी कहते हैं कि इस धन को, इस तारतम ज्ञान स्वरूप को, इस अखंड धन को मैंने अच्छे से भली भांति जान लिया है कि ये धन क्या है, ये निध क्या है, ये खजाना क्या है परम धाम का, और इसका महत्व वाणी के अंदर वर्णन नहीं हो सकता कि ये जो ब्रह्मवाणी है, ये ब्रह्मवाणी कैसा खजाना है। सुंदर साथ जी, जी भर भर के पढ़ लो इस ब्रह्मवाणी को, जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ लो, जी भर भर के इस वाणी की चर्चा सुन लो, जी भर भर के इस वाणी का दर्शन कर लो सुंदर साथ जी, है ना। ये मौका हमें बार बार नहीं मिलेगा सुंदर साथ जी।
जब भी हम फ्री बैठे, तब भी हम इस ब्रह्मवाणी को सुने। हमारे सुंदर साथ कहते हैं, हम एक बार नहीं, दिन में तीन बार वाणी चर्चा सुनते हैं। एक बार रात को सुनते हैं, फिर सुबह उठ के यही लगा देते हैं सभी सुंदर हमारे घर परिवार के लिए। फिर हम शाम के टाइम, दोपहर के टाइम खाली होते हैं तो फिर वाणी चर्चा को लगा लेते हैं, है ना? तो लाडले सुंदर साथ जी, श्री जी कहते हैं, ये खजाना कैसे है? हवे ए धन में जोपे जानियो, हवे मैंने अब, ए मैंने ये, धन मैंने ये दौलत, वाणी वाणी रूपी दौलत, मैं मैंने मैंने, जोपे मीन्स होता है अच्छी तरह से, जानियो मैंने समझ लिया। इस धन को, इस वाणी को, इस ब्रह्म खजाने को मैंने अच्छे से समझ लिया। जिभ्याए ना जानियो बख्यानियो, समझ लिया। पर इस जिब्या से इस वाणी का महत्व, इस वाणी की महिमा वर्णन नहीं हो सकती, है ना? ये वाणी कैसी है है ना? मारा हेडा माँ आणियो। महामती कहते हैं, श्री जी साहिब जी कहते हैं, ये सारी वाणी मेरे हृदय के अंदर आ गई है। अब बिना कोने ना मानियो, मेरे बिना इस धन को, इस अद्वैत वाणी को अन्य किसी ने भी अनुभव नहीं किया जो मैंने अनुभव किया। ये अखंड धन है, ये अखंड वाणी है, ये ब्रह्म ज्ञान ज्ञान है। जो प्राणी ब्रह्म ज्ञान सुनेगा, जो प्राणी ब्रह्म ज्ञान सुनेगा, हृदय से रसपान करेगा, फिर ना माया में आए, सीधा धाम को जाए, फिर ना माया में आए, सीधा धाम को जाए। श्री जी ने ये फरमाई रे, देखो किरपा किरपा धनी की छाई रे, देखो कृपा। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, देखो ये जो वाणी की महिमा है, हवे ए धन में जोपे जानी हूं, मैं इस धन को, इस ब्रह्मवाणी को अच्छे से जानती हूँ। जिभ्याए ना जाए बिखानी हूँ, पर जिभ्या से इस वाणी का वर्णन नहीं हो सकता।
मारा हैडा मा आणियो। ये सारी तारतम वाणी अठारह हज़ार सात सौ अठावन मेरे हृदय में आ गई है। अब बिना कोने ना मानियो, मेरे बिना कोई नहीं मान रहा, मेरे बिना किसी ने अनुभव नहीं किया। ये अद्वैत वाणी है, ये अखंड वाणी है है ना? और इस वाणी को पढ़ने से क्या मिलेगा? साक्षात परम धाम मिलेगा। इस वाणी को सुनने से क्या मिलेगा? साक्षात परम धाम मिलेगा। इसमें बिल्कुल भी शंका ही मत रखना कि हम परम धाम जाएँगे कि नहीं जाएँगे, हम ब्रह्म सृष्टि हैं या नहीं। श्री जी साहिब जी कहते हैं, जिसने इस ब्रह्मवाणी को सुन लिया, वो आखिर समय औरों भी लेसी बचाए, वो दूसरों को भी बचा सकती है। इस वाणी के अंदर जो शक्ति है, जो ताकत है, श्री जी साहिब जी कहते हैं, वो शब्दातीत है, क्योंकि शब्दातीत निद ल्याए शब्द में मेट्यो सबन को अंधकार, शब्दातीत खजाना शब्दों के अंदर लेके आए हैं। इस वाणी को सुनने से आप इस वाणी की चर्चा नित्य प्रति सुनिए। इस वाणी की चर्चा नियम से सुनने से सारी मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। ऐसा मैं नहीं कह रही, ऐसा वाणी कह रही है कि सबे मनोरथ हुए पूर्ण, जो ए वाणी विचारो अंतस्करण। श्री महामती कहे फेर फेर धामधनी कृपा करी हम पर। महामती बार बार कह रही है कि लाडले सुंदर साथ जी, कोई चौदह तबक ब्रह्मांड के अंदर ऐसा मनोरथ नहीं है जो ये वाणी उसको पूरा करने में असमर्थ हो। खाली वाणी चर्चा सुनते जाओ सुनते जाओ, जितना समय मिले पढ़ते जाओ। जो तारतम वाणी नहीं पढ़ सकते वो सर्दी के दिनों में तारतम का पाठ करें, अपनी ही बिस्तर में बैठ के, अपने ही कंबल में बैठ के, है ना। कोई बहाना ना बनाओ कि मैं नहाई हुई नहीं हूं, है ना, मैं तारतम का पाठ कैसे करूं। जिस दिन परम धाम जाना पड़ेगा उस दिन क्या पता हम सोए सोए ही परम धाम चले जाएं, नहाने का टाइम ही ना मिले, वैसे ही दूसरे लोग नहलाते हैं, है ना। तो लाडले सुंदर साथ जी, श्री जी ने कहा अंदर ना ही निर्मल, फिर फिर नहावे बाहर, कर दिखाई कोट बेर, तोहे ना मिलियो करतार। अंदर ना ही निर्मल, फिर फिर नहावे बाहर। अंतस्करण अगर निर्मल नहीं है तो बाहर से नहाने से कुछ नहीं होगा।
और अंतस्करण निर्मल होता है इस तारतम वाणी से। पाक ना होइए इन पानिये, इत चाहिए अर्श का जल, नहाइए नूर के जमाल सो, तब होइए निर्मल। ये श्री जी साहिब जी कह रहे हैं, पाक ना होइए इन पानिये, इस पानी से हमारा अंतस्करण पवित्र नहीं हो सकता। ठीक है, बाहर देही पवित्र हो जाती है, हम नहाने से बाहर की पवित्रता हो जाती है, पर मैं उनकी बात कर रही हूँ, धनी उनकी बात कह रही हैं जो बुजुर्ग हो गए हैं, जो नहा नहीं सकते, जल्दी सुबह उठ नहीं सकते, सर्दी का मौसम है, उठने में असमर्थ हैं, नहाने में असमर्थ हैं, तो वो ऐसा ना सोचे कि भाई हम लोग नहाए नहीं हुए इसलिए तारतम की माला हम हाथ में नहीं लेंगे, हम पाठ नहीं करेंगे। नहीं लाडले सुंदर साथ जी, हमें धनी ने कभी भी नहीं कहा। शिव जी ने तो कहा, कोट करो बंदगी बाहर हो निर्मल, तोलो ना पीऊ पाइए, तोलो ना पीऊ पाइए, जो लो ना साधे दिल, अंदर नाही निर्मल, फिर फिर नहावे बाहर, अंदर नाही निर्मल। हमें अंतस्करण को निर्मल करना है और वो अंतस्करण निर्मल होता है निज नाम के पाठ से, तारतम वाणी के पाठ से, है ना। जो लोग वाणी नहीं पढ़ सकते, है ना, वाणी पढ़ने में असमर्थ हैं, तो वो प्रातःकाल अपना मुंह हाथ धो के, है ना, और बैठ जाए, तारतम की माला करें बैठ के, निज नाम का जाप करें बैठ के, है ना। कहते हैं निज नाम पढ़ा तिन सब पढ़ा, सब मंत्रन का भेद, निज नाम बिना खाली गए, पढ़ पढ़ चारों वेद। जिसने निज नाम का पाठ कर लिया, चार वेद छह शास्त्र का उसने पाठ कर लिया। निज नाम नहीं पढ़ तो कुछ भी नहीं पढ़ा, है ना। क्योंकि श्री निज नाम है सुख की खान, श्री निज नाम है सुख की खान, देना हमें को इश्क ईमान, श्री निज नाम है सुख की खान, है ना? ये निज नाम क्या है? ये सुख की खान है। हम चितवनी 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 कहते हैं, चितवनी करो चितवनी करो। अरे चितवनी तब लगेगी ना जब पहले अंतस्करण पवित्र होगा। जब तक अंतस्करण ही नहीं पवित्र होगा कि राज्य के चरणों में चितवन कैसे लगेगा? और अंतस्करण पवित्र होता है ये वाणी चर्चा सुनने से, अंतस्करण पवित्र होता है वाणी पढ़ने से, तारतम का पाठ करने से। हमारे गुड़गांवा के सुंदर साथ यहाँ रह के गए तीन दिन, तो वो आज ही उनका फोन आया मेरे पास, कहते दीदी हमने तारतम का पाठ करना शुरू किया, जिस चितवनी को हमें इतना टाइम लगता था चितवन करने में, और आज तो धनी के चरणों में तारतम का पाठ करने के बाद पल भर में चरणों से चित जुड़ गया, धनी के चरणों से, क्योंकि पहले तारतम का पाठ किया फिर चितवनी करने के लिए बैठे, है ना। तो लाडले सुंदर साथ जी, तारतम का पाठ क्या करता है? पूरा झाड़ू लगा देता है अंदर, है ना। तारतम का पाठ एक खार है, एक सोडा है, एक्सल सरफ, क्या क्या बोलूं मैं उसको, वो एकदम हृदय को नीट एंड क्लीन कर देता है, ठीक है। तारतम का पाठ करने के बाद फिर आप धनी के चरणों का ध्यान कीजिए, देखो कैसे ये निध, ये खजाना हमारे हृदय में आता है। तारतम के अंदर इतनी शक्ति है, इतना बल है सुंदर साथ जी। आप खुद तारतम की एक माला सुबह, एक माला शाम को करके देखिए, धनी आपको इतना विरहा देने लग जाएंगे, आपके अंदर धनी के बिना दिल ही नहीं लगेगा, एक रोग लग जाएगा, है ना। ऐसा रोग लगेगा अंतस्करण से कि कुछ अच्छा ही नहीं लगेगा, किसी से बात करने को मन नहीं करेगा। धनी के साथ प्रीति जुड़ जाएगी, धनी के साथ संबंध पक्का होता है, है ना। जो लोग भी वाणी नहीं पढ़ सकते, बैठ नहीं सकते हैं, तो वो लोग भी बैठ के तारतम का पाठ कर सकती हैं, वाणी का पाठ कर सकती हैं, है ना। लाडले सुंदर साथ जी, फिर बैठे बैठे जितनी मर्जी चितवनी करो आप, चित्त को जोड़ना नहीं पड़ेगा, चित्त जुड़ जाएगा अपने आप, है ना सुंदर साथ जी। तो सिर जी कहते हैं मैं इस वाणी की महिमा कितनी गाऊं, हवे ए धन में जोपे जानियो, इस धन को मैंने अच्छे से जान लिया, जिभ्याए न जाए बखानियो, पर मेरी जिभ्या के अंदर इस वाणी की महिमा गाने के लिए शब्द नहीं है, क्योंकि ये शब्दातीत है, इसका महत्व कैसे बताया जाए। मारा हैडा मां आणियो, ये सारा धन मेरे हृदय में आया है, और अम बिना कोणे ना मानियो, मेरे बिना इस वाणी को किसी ने नहीं माना, है ना, कि वाणी क्या चीज है।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, समय ही हो गया है ना। आइए हम चौपाई दोहराते हैं। और हमारे सभी सुंदर साथ जिन्होंने तीन युद्ध में कैसे श्री इंद्रावती जी जीत गई, चौथे युद्ध में कैसे हार गई, तो ये विस्तार पूर्वक वर्णन किया। वो सभी सुंदर साथ को आप बधाई दीजिए, वो बधाई के पात्र हैं। धनी की कृपा ऐसे ही बरसती जाए। आइए हम चौपाई दोहराते हैं। हवे ए धन में जो पे जानियो, जिभ्याए न जाए बखाणियो, मारा हेडामा आणियो, आम बिना कोणे ना मानियो, आम बिना कोणे ना मानियो। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज जी की जय, श्री श्यामा महारानी की जय, समस्त सुंदर साथ की जय, आज के आनंद की जय। प्रणाम जी। कल फिर मिलते हैं राइट नौ बजे रामधनी जी की कृपा से। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। प्रणाम जी। लाडले सुंदर साथ जी, जो अगला महीना आ रहा है ना, चौदह और पंद्रह तारीख, सेकंड सैटरडे संडे, तो उसमें भी परमहंस महाराज श्री जी की सेजिया पर दो गोटा परायण होंगे, अखंड परायण की तरह, है ना। तो लोहड़ी और मांगी यहीं पे मनाई जाएगी, है ना। तो आप जितने भी सुंदर साथ हो, जो भी आना चाहे वो पहले से अपनी तैयारी कर लेना महाराज श्री जवाहरदास जी के चरणों में लोहड़ी मनाने की, ठीक है। प्रणाम जी।